आज की इस डिजिटल गक्षा में आप सब का स्वागत है। मैं परविन सुर्दाना के जिबी वर्गर सिद्धिपेट जिले से हूँ। प्रणाम बच्चों, आज के इस वीडियो द्वारा सीखेंगे। संयुक्ति वेंजन किसे कहते हैं पुनास्मरन करेंगे। हिंदी वर्ण माला के अगले ग्या और श्रा संयुक्ति वेंजन के बारे में सीखेंगे। वेकिन दों वेंजनों के योग से बने हैं तथा उच्चारन स्थान के बारे में सीखेंगे। ग्या और श्रा संयुक्त विंजन को लिखना तदा उच्छारन करना सीखेंगे संयुक्त का अर्ध है चुड़ा हुआ या मिला हुआ परिभाशा अगर हम पुना स्मरन करने हैं तो देखें तो दो अलग-अलग विंजनों के परसपर संयोग या मेल से बने विंजन को संयुक्त विंजन कहते हैं हिंदी वर्णमाला में इनकी संख्या कितनी है? चार है वे हैं क्षर, त्र, ग्य, श्र किंदो विंजनों के योग से संयुक्त विंजन बना है तथा उसके उच्चारन स्थान के बारे में जानेंगे संयुक्त विंजन, पिछले वीडियो में हमने क्षर और त्र संयुक्त विंजन के बारे में जानकारी प्राप्त की थी आज के इस वीडियो में हम ग्य और श्र संयुक्ति वेंजन के बारे में सीखेंगे ज्य प्लेस इय के योग से ग्य बना है जिसका उचारन स्थान तालू तधा तालू है श प्लेस र के योग से श्र सांिवक्ति वेंजन बना है जिनका उचारन स्थान तालू तधा मूर्धा है ग्या और श्र सांइवक्ति वेंजन लिखना तधा उचारन करना तो श्क्रीन पर बताये जारे इस अक्षर को देखे से क्या कहते हैं ग्या किस प्रकार से लिखा जाता है देखिए ध्यान पूर्वग हाँ तो बोलिए बच्चों इस अक्षर्व क्या कहते हैं ग्या क्या कहते हैं ग्या फिर से उच्चारण कीजिए क्या संयुक्त वेंजन से बने कुछ शब्द हम यहाँ पर सीखेंगे ग्या से ग्यान यह शब्द ज प्लिस इय प्लिस आ की मात्रा प्लिस न के योग से बना है ग्या से ग्यानी ज प्लिस इय प्लिस आ की मात्रा प्लिस न प्लिस इ की मात्रा के योग से बना है ग्या से ग्यान योगी यह शब्द ज प्लेस य प्लेस आ की मात्रा प्लेस न प्लेस य प्लेस ओ की मात्रा प्लेस ग प्लेस इ की मात्रा के योग से बना है ज्या से ज्यान वर्धक यह शब्द ज प्लिस य प्लिस आ की मात्रा प्लिस न प्लिस व प्लिस र प्लिस धा प्लिस का के योग से बना है तो बच्चों देखिए अगला शब्द कौन सा है ग्य से ग्यानकोश यह शब्द ज प्लिस य प्लिस आ की मात्रा प्लिस न प्लिस का प्लिस व की मात्रा प्लिस शा के योग से बना है ग्या से यग्य यह शब्द य प्लिस ज प्लिस य प्लिस य के योग से बना है ग्या संयक्त वेंजन के साथ अन्य वर्ण जोड़कर शब्द बनाना सीखेंगे स्क्रीन पर कुछ वर्ण दिये गए हैं दो वर्णों को ग्या से मिलाते हुए अलग-अलग शब्द बनाना है आ, सम और न्या तीन गोलों में तीन वर्ण दिये गए हैं तो देखें बचो, आ और ग्या मिलकर बन गया आग्या, संग्या मिलकर बन गया संग्या, अगला अक्षर कौन सा है, स्क्रिन पर देखें, हाँ, इसे क्या कहते हैं, श्र, किस प्रकार से लिखा जाता है, देखें, हाँ, तो इस संग्ति वेंजन को क्या कहते हैं, श्र, क्या कह चिहें श्र संयक्थ बिंजन से बने कुछ शब्ध हम यहाँ पर सीखेंगे श्र से श्रोता यह शब्द श प्लिस र प्लिस ओकी मात्रा प्लिस ता प्लिस आअकी मात्रा के यूग से बना है आगला शब्द कौन साहे देखिए श्र से श्रीमान यह शब्द श्य प्लिस र प्लिस ए की मात्रा प्लिस मा प्लिस आ की मात्रा प्लिस न के योग से बना है श्र से श्रीमती यह शब्द श्य प्लिस र प्लिस ई की मात्रा प्लिस म प्लिस त प्लिस ई की मात्रा के योग से बना है अगला शब्द श्र से श्रम श्रम शब्द श्य प्लिस र प्लिस मा के योग से बना है श्र से श्रामिक यह शब्द श्य प्लिस र प्लिस आ की मात्रा प्लिस इ की मात्रा प्लिस म प्लिस का के योग से बना है श्रा संयक्ति वेंजन के साथ अन्य वर्ण या शब्द जोड़कर श्रा वाले शब्द बनाना सीखेंगे तो देखिए बच्चों यहाँ पर स्क्रीन पर क्या दिये गए है श्रा एक गोले में श्रा दिया गया है और एक बाजो में गोले में मा और नीचे के गोले में वन शब्द दिया गया है इन्हें जोड़कर हमें यहाँ पर शब्द बनाना है श्रा और म मिलकर बन गया श्रम, श्रा और वन को मिला कर बन गया श्रवन इस वीडियो द्वारा हमने सीखा, क्या सीखा संयुक्त वेंजन के बारे में सीखा? हिंदी वर्ण माला के ग्या और श्रा संयुक्त वेंजन के बारे में सीखा वे किंदो विंजनों के योग से बने हैं तथा उच्चारन स्थान के बारे में सीखा ग्या और श्रसंयुक्त विंजन को लिखना तथा उच्चारन करना सीखा ग्या और श्रसंयुक्त विंजन के प्रयोग से बने कुछ शब्दों को उदाहरन के रूप में सीखा ग्यो और श्रो संयुक्त वेंजन के साथ अन्यवर्ण जोड़कर शब्द बनाना सीखा आशा करती हूँ आज का यह वीडियो आप सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा फिर अगले वीडियो में मिलेंगे धन्यवाद